दोस्तों सर्दियों का सीज़न सभी को पसंद है, लेकिन ये जो सर्दियों का सीज़न होता है ना, ये कई तरह की स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम लेकर आता है। जैसे कि हमारे हाथ पैरों की उंगलियों का सूज जाना, उसका लाल पड़ जाना, काला पड़ जाना, और जो हाथ पैरों की उंगलियों की स्किन होती है ना, वो दर्द होने लगती है। ये बहुत ही आम समस्या है। आप में से कई लोगों को ये समस्या होगी और फील कर रहे होंगे कि कितना ज़्यादा बुरा लगता है, कोई काम नहीं कर पाते, अगर कुछ भी टच करते हैं तो बहुत भयंकर लगती है और पैरों में जूते स्लीपर नहीं पहन पाते। दोस्तों बहुत ही आम समस्या है, लेकिन बहुत ही दर्दनाक है। इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहो तो किचन में ही कुछ ऐसे सामान, ऐसी चीज़ें उपलब्ध हैं जिनका इस्तेमाल करके आप इस समस्या में राहत पा सकते हो। और ये सारे बहुत ही पुराने, बहुत ही यूजफुल देसी नुस्खे हैं। तो आज मैं कुछ देसी नुस्खे आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपके हाथ पैरों की उंगलियों की सूजन को दूर कर देंगे, उसके उसमें जो लालपन होता है उसे दूर कर देंगे, जो हमारी स्किन दर्द होती है, जो पेन होता है उसमें आपको राहत देंगे। और हाँ दोस्तों, वीडियो के लास्ट में आपको मिलने वाला है एक बोनस पॉइंट जो इन सर्दियों में आपकी स्किन का ख्याल रखने के लिए आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होंगे। और ये जो समस्या है अगर आपको होती है और इस बार नहीं हुई है तो आपको होगी भी नहीं अगर आप ये बोनस पॉइंट, बोनस टिप जान लेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूं आपकी दोस्त Shruti Gupta. टॉपिक पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो और पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलो जल्दी से हम लोग ये सारे देसी नुस्खे जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि आखिरकार ये जो हाथ पैरों की उंगलियों की सूजन की समस्या है हमें क्यों होती है। होता यह है कि दरअसल हमारे हाथ पैर जो होते हैं वो ठंड के संपर्क में सीधा आते हैं, क्योंकि हम जो होते हैं पूरे बॉडी को तो कवर कर लेते हैं गर्म कपड़ों से, लेकिन अपने हाथों पैरों के साथ थोड़ी सी नाइंसाफ़ी कर देते हैं। जी हाँ, और ऊपर से ये हाथ पैर हमारे बड़े ही काम आते हैं।
ठंड की वजह से हमारे हाथ पैर की उंगलियों की नसों में सिकुड़न आ जाती है और ब्लड सर्कुलेशन सही से काम नहीं करता, जिसकी वजह से हमारे हाथ पैर में सूजन, खुजली और ये लाल पड़ जाती हैं और स्किन बहुत ज़्यादा दर्द होती है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं सभी देसी नुस्खे।
सबसे पहले आपको लेना है एक भगोने में पानी। दोस्तों हमें उतना पानी चाहिए जिसमें हमारे हाथ पैर जो हैं वो डिप हो जाए और आपको लेना है एक कटोरी लगभग मटर के दाने। मटर के दाने डालकर इस पानी को हमें 10 से 12 मिनट उबालना है। ढककर ही पानी उबालिएगा और उसके बाद मटर के दाने छान लीजिएगा। और दोस्तों ये जो पानी है इसमें अब हमें हाथ पैरों को डिप करना है, लेकिन याद रखिएगा बहुत गर्म पानी में हाथ पैर मत डालिएगा, नहीं तो आप जल जाएंगे। ना ही इस पानी को बहुत ही ठंडा करिएगा, मतलब थोड़ा सा गुनगुना हो तभी आप हाथ पैरों की सिकाई करिएगा। 7 से 8 मिनट हमें सिकाई करनी है। उसके बाद आपको सरसों का तेल लगा लेना है और उसके बाद मोज़े पहन लेने हैं। दोस्तों ये टिप करने के बाद आप देखना बहुत ही जल्दी आपके हाथ पैरों की सूजन उतर जाएगी। जी हाँ, 1 से 2 बार में ही आपको राहत मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपके पास मटर के दाने नहीं हैं और मार्केट जाने का टाइम नहीं है तो आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों सेंधा नमक की तासीर गर्म होती है और गर्म नमक पानी से हम सिकाई करते हैं तो जो चोट है बहुत जल्दी खिंचती है, सूजन जो है बहुत जल्दी उतरती है, ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। सेम हम इसकी 7 से 8 मिनट सिकाई करेंगे अपने हाथ पैरों की और उसके बाद आप आ, थोड़ा सा सरसों का तेल लगाइएगा और मोज़े पहन लीजिएगा। सिर्फ आपको इतना करना है, आप देखेंगे ये प्रॉब्लम आपको दोबारा नहीं होने वाली है और ये जो समस्या है बहुत जल्दी हल हो जाएगी। अगला नुस्खा है गेहूं के आटे का। आपको ये गेहूं का आटा लेना है 1 चम्मच, ये वही आटा है जिसकी हम रोटियां बनाते हैं, और इसमें डालना है आपको आधी चम्मच सरसों का तेल और गर्म पानी से आपको एक पेस्ट तैयार करना है। जी हाँ, बहुत ही ना इसको बहुत ही पतला करेंगे ना बहुत ही गाढ़ा करेंगे। और इसे अब जहाँ पे भी आपके हाथों में, हाथों की उंगलियों में सूजन है, काला पड़ा है, लाल पड़ा है और दर्द महसूस हो रहा है, आपको वहाँ से अप्लाई करना है। दोस्तों इसे आधे घंटे के लिए अप्लाई करिएगा और आधे घंटे के बाद आप ठंडे पानी से धुल लीजिएगा। दोस्तों ये जो आटे का पेस्ट है ना, ये आपकी टैनिंग को भी दूर करता है, तो मेरी राय होगी इसे पूरे पैर में लगा लीजिएगा मेरी तरह। और उसके बाद इसे स्क्रब करने के बाद, इसे निकालने के बाद आप ठंडे पानी से धुल लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद आपको हर रेमेडी के बाद थोड़ा सा सरसों का तेल लगाना है और फिर क्या करना है, मोज़े पहन लेना है। तो चलिए अब हम, हम लोग तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं अगली टिप। अगली टिप में आपको क्या करना है, लेना है सरसों का तेल। जी हाँ दोस्तों, सरसों का तेल का मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि सरसों के तेल की तासीर गर्म होती है। गर्म होने की वजह से ये जो सर्दी है इसे खींचती है और ये प्रॉब्लम हमें सर्दी की वजह से होती है। तो आपको लेना है यहाँ पर सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल और इसमें डालना है 2 चुटकी सेंधा नमक। जी हाँ दोस्तों, और इस पेस्ट को अप्लाई करना है अपनी जहाँ पे भी प्रॉब्लम है आपको सूजन की, वहाँ पे अप्लाई करना है। दोस्तों आपको ये दिन में कई बार अप्लाई करना है, लेकिन एक बात याद रखिएगा, आपको सरसों का तेल गरम और करके नमक डालना है। अगर आप सरसों का तेल गरम नहीं कर रहे हैं तो आप इस तरह रूम हीटर में या आग में आप अपने पैरों को सेक सकते हैं और उसके बाद आपको मोज़े पहनने हैं।
दोस्तों नेक्स्ट जो टिप है इसी से रिलेटिव है। यहाँ पर आपको सेंधा नमक का इस्तेमाल नहीं करना, आप चाहो तो यहाँ पे दो से तीन चुटकी हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों मैं ये सरसों का तेल हटाना नहीं चाहती, इसलिए मैंने नमक और हल्दी दोनों यहाँ पर मिक्स कर दी है, क्योंकि बर्बाद नहीं करना चाहिए तेल को। तो मैं यहाँ पे हल्दी ऐड कर रही हूँ, आप चाहो तो इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों हल्दी जो होती है वो एंटीसेप्टिक होती है, चोट को बहुत जल्दी खींचती है और सूजन में बहुत जल्दी राहत देती है। और आपको इसे भी अपने पैरों पे, अपनी जहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम है हाथ पैरों में इसे अप्लाई करना है। आपको चार से पाँच मिनट की मसाज देनी है और उसके बाद आप अपने पैरों को हीटर या आग में सेक सकते हैं और इसके बाद पहन लेने हैं आपको मोज़े। दोस्तों ये जो टिप है, अगर आपकी उंगलियों में सड़न है तो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत जल्दी उंगलियों की सड़न को ये दूर करती है। अब जो आखिरी टिप है उसमें इस्तेमाल करना है आपको आलू का। जी हाँ दोस्तों, आलू की आपको पतली पतली स्लाइस काट लेनी है और उस पर डालना है एक चुटकी सेंधा नमक और इसको अपने जहाँ पे भी आपको ये प्रॉब्लम है वहाँ पर आपको पंद्रह मिनट की मसाज करनी है और उसके बाद लगभग आप आधे घंटे आप इसे छोड़ दीजिए और फिर गर्म पानी से अपने पैरों को धुल लीजिए और मोज़े पहन लीजिए। आप देखेंगे बहुत ही जल्दी आपको इस प्रॉब्लम में राहत मिल जाएगी। अब बारी है बोनस टिप की। दोस्तों ये बोनस टिप आपको ये जो उंगलियों की सूजन है, दर्द है, इसमें तो राहत देगी, साथ ही आपको सर्दी खांसी जुकाम भी नहीं होने देगी। जी हाँ दोस्तों, और इससे आपके पूरे शरीर में गर्माहट बनी रहेगी। दोस्तों सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, इसकी तासीर गर्म होती है और इसका इस्तेमाल सर्दियों में हमारे लिए बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद है। अगर आपके बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम होती रहती है, रात में बहुत ज़्यादा खांसी आती है, उनको नींद नहीं आती है, तो आपको लेना है थोड़ा सा सरसों का तेल और अपने पैरों के तलवे पे आपको रगड़ देना है और इसके बाद आपको हल्की सिकाई कर देना है, जिससे क्या होगा, उनको बहुत ही अच्छी नींद आ जाएगी, बिल्कुल भी खांसी नहीं आएगी। और हाँ दोस्तों, अगर ये आप टिप करते हैं तो खांसी की प्रॉब्लम आपकी भी ख़त्म होती है, जो सीने में जकड़न होती है उसकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी और जो हमारे pairo ki sujan है, रेडनेस होती है, ठीक है, और दर्द होते हैं जो हमारे पैर, जो उंगलियों में, ये जो हम जिस प्रॉब्लम की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ये समस्या आपको कभी भी नहीं होगी और इन सर्दियों में आपका जो पूरा शरीर है ना वो गर्म बना रहेगा। तो ये जो बोनस टिप है इसे ज़रूर ट्राई करना। तो दोस्तों ये थे कुछ यूजफुल टिप्स आपकी उंगलियों की जो आ, सूजन है, जो लालिमा है, जो दर्द है, जो खुजली है, उसे मिटाने के लिए। दोस्तों आप आपकी सुविधा के अनुसार आप इनमें से कोई भी नुस्खा ट्राई कर सकते हैं, ये सारे नुस्खे यूजफुल हैं, तो इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। एंड हाँ, कमेंट्स बॉक्स में अपना अनुभव ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो।
दोस्तों अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं और आप एक अच्छा फेस वॉश ख़रीदना चाहते हैं तो फेस वॉश ख़रीदने से पहले मेरे नेक्स्ट वीडियो का वेट कर लीजिएगा। जी हाँ, नेक्स्ट वीडियो 8 जनवरी को आने वाला है, जिसमें आपके साथ मैं अपना बहुत ही बहुत ही कारगर फेस वॉश शेयर करने वाली हूँ और इस फेस वॉश ने मेरे फेस के 90% पिंपल्स को ख़त्म कर दिया है। तो इसका फुल रिव्यू मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को तो वीडियो का वेट करिएगा और नोटिफिकेशन आपको मिले इसलिए नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।